इतिहाद न्यूज को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमार चानल को लाइक कीजिए और बेल आइकाउन पर क्लिक कीजिएगा आज गांधी जैन्दी के मोके पर सेवा फॉंडेशन की तरफ से हम यहां पर फ्री में जो है मास्क डिस्टिबिशन प्रोग्राम कर रहे हैं और समाज की सेवाएं जो हैं बहुत सरी करनी है तो उसकी शुरुवाद जो है अभी जो कोवीड नाइटिन चल रहा है और लोगों में जो है एक अवेरनेस चाहिए कि वो खुद की सेवटी के साथ में दूसरों को भी जो है प्रोटेक्शन दे और अभी जो प्रॉब्लम्स हो रहे हैं जैसे के डेथ हो रहे हैं और हमारे अभी मानिया यंपी जो है स्री सूरेश अंगडी जी उनका भी जो है स्वर्गवास हो गया तो रीजन जो है ये बीमारी ये किसी को देख के नहीं आएगी तो हमें चाहिए कि हम लोग खुद की इफाज़त करें और खुद का प्रोटेक्शन करें और एहत्याद बरतें तो उसकी लिए जैसे के बताया है कि हम लोगों को मास्क पहनना है और फिर हातों को सेनिटराइज करना है और उसी तरह से सोशल डिस्टन्स मेंटेन करना है और ये अभी पूरी दुनिया में सबसे बड़ी बिमारी फैली हुई है और हम लोग चाते हैं कि इंडिया की अंदर जो है जितना हो सके हम लोग इसे रोकने की कोशिश करें और खुझ से जो है हम लोग इसके लिए कदम उटाएं तो आज गांदी जयन्ती के मौके पर सेवा फाउंडेशन यहां पर3 इंदर आज करीबन 10,000 मांस Vya करने वाले और यहां से जो हम लोग ने हमारे राष्ट्र पिता महात्मा गांदी लिए इनका आज जनम दिन है इसमौके पर इनसे हम लोग ने अशिरवद लेके फिर काम शुरू किया है और अभी हम लोग जो है चन्नमा सरकल है फिर किला सरकल है उसके बाद नातपई सरकल है फिर बस्टैंड है ऐसे कई जगा पर जहां पर पब्लिक जमा होती है वहां पर जाएंगे और फ्री में जो है उनको मास्ट देंग क्यूंकि है जो है बहुत इंपोर्टन और आज चल रहे उसके लिए बहुत सारे जो है फॉंडेशंस है और गॉवर्मेंट के तरब सी भी बहुत से काम चले हैं तो हम लोग भी एक कोशिश कर रहे हैं और हम चाहते हैं कि सब लोग इसमें सहयोग करें और खुद भी सेफ र सब्सक्राइमाइब करन गरता निया प्रस्टान नू neuralंaşर, हम धिसर्देफ संवीगनेर हैं mist ooる कि अरी फिएetrああ解 ची इसर्देश voi बुष multiple कि वीर आफ जिसर्देश का ली सिर्देश अवेसर क कր대 को आद बेशने जाहरे से बारे कि विश कम्यातन प्रEO इंट इंट और इस IPL니다 COVID-19. As everybody knows today like we have this COVID-19 is a very risky disease which which is spreading so we just want to spread awareness for everyone to be safe and to be protected. Thank you.